ओ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल देव आस्ता सीक्रेट्स में देव आस्ता सीक्रेट्स में हम आपको भारत के विबिन धार्मिक स्थानों उनसे जुड़े इतिहास और विशेशताव के बारे में बताते हैं इसके साथ ही अध्यात्म से जुड़ी कई वस्तूर उनसे जुड़े पहलू पर भी नजर डालते हैं इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में आज हम जानेंगे एक ऐसे मंदिर के बारे में जहां देवी मां खुद करती हैं अगनी स्नाज इससे पहले की हम आगे बढ़ें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और नीचे दिये गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजे जिससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे भारात देश में वैसे तो कई रहसे में मंदिर है जहां वक्तों की भीड जमा होती है लेकिन राजिस्थान में देवी मां का एक ऐसा चमतकारिक मंदिर है जहां नवरातरी के दिनों में मां शक्ति की उपासना करने और दर्शन के लिए दूद दूर से बगत आते हैं यहां देवी मा प्रसन होने पर खुद अगनी सनान करती है यानि मंदिर के चारो तरफ खुद बखुद आग लग जाती है ऐसी माननेता है जो भी इस द्रिश्य को देखता है उसकी हर मुराद पूरी होती है अब आपको बताते हैं देवी मा के इस मंदिर का नाम और पता उदैपूर जिला मुख्याले से 60 किलोमेटर दूर कुरावड बंगोडा मार्कवर अरावली की पाड़ियों के बेज इस्तित है इडाना माता मंदिर इस मंदिर को लेकर मानिता है कि यहां आने वाले शर्दालों की हर मुराद पूरी होती है नेवाड में इडाना देवि मा का यह प्रशित शक्ती पीठ है यहां माता को कोई भव्य मंदिर नहीं बलकि इडाना माता बरगत के पेड़ के नीचे विराजमान है और खुले आसुमान के नीचे निवास करती है मा की मूर्ती के पीचे केबल भक्तों की मनोकामना पूरी होने पर चड़ाई जाने वाली चुनड़ी और त्रिशोलो का सुरक्षा कवच माजूद है इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि अचानक ही इस मंदिर के चारों तरफ अपने आप भीशण आग लग जाती है जिसने भी इस घटना को पहली बार देखा वे हैरान रह गया शर्द्धालू इसे देवी मा का चमतकार मनते हैं आप कब लगती और बोश्ती है इस बात का पता आज तक किसी को नहीं लग सका इस अनुकी वज़े से शर्द्धालू की मंदिर पर आस्ता और भी अटूट है नवरात्री के दिनों में यह इस चमतकार को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं बताया जाता है कि जब इस मंदिर में आग लगती है तो देवी मा के सारे बस्त्र जल जाते हैं लेकिन देवी मा की मूर्ती को आज तक आग छो तक नहीं पाई यह आग इतनी भयानक होती है कि उसकी लप्टें 20-25 फिट तक उठती हैं दूर से देखने पर लगता है कि पूरा गाउं जल गया हाला कि वैग्यानिक तोर पर इस मंदिर में अगनिश्नान की पुष्टी अब तक नहीं की गई है लेकिन स्थानिय लोग और प्रशाशन इसको चमतकार ही मानते हैं मानता है कि इस मंदिर में लखवे का इलाज भी होता है अगर कोई लखवा ग्रस्व्यक्ति यहां आता है तो वह स्वस्थ होकर लोड़ता है इडाना माता को स्थानिय राजा रजवाडे अपनी कुल देवी के रूप में पूछते राए हैं मा के इस मंदिर में श्रदालू चडावे में लच्छा चुनडी और तुशूल लाते हैं मंदिर में कोई पुजारी नहीं है यहां सभी लोग देवी मा के सेवक हैं तो यह ती इडाना माता मंदिर और उससे जुड़े चमतकार की जहनकारी आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेर करना न भूलें ऐसी ही और वीडियो के लिए देखते रहें देवास्ता सीक्रेट्स नमस्कार